देखिए, जब भी आपकी दुकान में कस्टमर आता है, आप हमेशा उससे कैश पेमेंट नहीं कह सकते, क्योंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा है, इसलिए आपको कुछ ना कुछ क्रेडिट, जिसे हम कहते हैं उधार, में आपको सेल करना होता है। बट इसमें प्रॉब्लम होती है। इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि हमेशा स्ट्रेस रहता है कि कस्टमर जो है वो पेमेंट देगा या नहीं देगा। बट क्या कोई ऐसा सोर्स है, क्या कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसके थ्रू हम उसे लीगली चैलेंज कर सकते हैं? That means law उस पर्सन को फोर्स करेगा कि वो आपकी पेमेंट दे। यस, ऐसा एक डॉक्यूमेंट है जिसे हम कहते हैं promissory note. जिस डॉक्यूमेंट, ये एक नोट होता है जिसमें कस्टमर प्रॉमिस करता है पेमेंट का। बट ये कैसे बनता है, इसी फैक्टर को हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। मैं हूं विकास मैनी, आप देख रहे हैं Ons Study Circle. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे what is promissory note in Hindi. हम समझेंगे सबसे पहले इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, कैसे इसको बनाया जाता है और इसके बेनिफिट्स क्या हैं। सबसे पहले हम समझते हैं रिक्वायरमेंट्स को। अब देखिए, promissory note सिंपली एक डॉक्यूमेंट होता है जिस पर कुछ लिखा होता है और सिग्नेचर्स होते हैं। बट इसमें सारी आर्ट ये है कि इसमें क्या लिखना है, क्या मेंशन होना चाहिए, क्योंकि अगर कोई भी रिक्वायरमेंट आप मिस कर गए तो फिर ये promissory note वैलिड नहीं माना जाएगा और उस नोट के बिहाफ पर आप अपनी पेमेंट क्लेम नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले इसकी रिक्वायरमेंट्स को समझते हैं। सबसे पहली रिक्वायरमेंट है लैंग्वेज। लैंग्वेज या तो आप इंग्लिश, हिंदी या फिर कोई भी लोकल लैंग्वेज में प्रिंट करके दे सकते हैं promissory note, बट कोई फॉरेन लैंग्वेज में आप इसमें प्रिंट ना करें। लैंग्वेज या तो आपकी लोकल होनी चाहिए या फिर जो नेशनल लैंग्वेज है या फिर इंग्लिश जो कॉमन लैंग्वेज है उसमें आप दे सकते हैं। सेकेंड रिक्वायरमेंट है इसकी रेजिडेंस। जिस पर्सन के अगेंस्ट, जो पर्सन आपको प्रॉमिस कर रहा है कि वो आपको एक टाइम तक पेमेंट दे देगा, वो आपको एक नोट बना के देगा जिसे हम कहेंगे promissory note. बट वो पर्सन रेजिडेंस होना चाहिए इंडिया का। इसका मतलब यह है कि वो एक काफ़ी अच्छे अमाउंट ऑफ टाइम से इंडिया में रह रहा हो। यहाँ रेजिडेंस का मतलब सिटीजन ऑफ इंडिया नहीं है। कोई फॉरेन पर्सन भी अगर इंडिया में कई सालों से रह रहा है तो उसे भी रेजिडेंस माना जाएगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर कोई फॉरेन पर्सन है जिसको आप promissory note जिससे लेते हैं और वो वापस दूसरी कंट्री में चला गया तो फिर आप कहाँ क्लेम करेंगे, तो इसलिए वो पर्सन रेजिडेंस होना मस्ट है। थर्ड रिक्वायरमेंट है इसकी कि अमाउंट। अमाउंट जो है ऐसा नहीं हो सकता कि मैं आपको बोलूँगा कि मैं आपको कोई अमाउंट पे करूँगा नॉट इन कैश, कि फॉर एग्जांपल मैं आपको दो मोबाइल दे दूंगा, वो यहाँ वैलिड promissory note की कैटेगरी में नहीं आएगा। बात करें अगर हम promissory note की, तो अमाउंट हमेशा कैश में या फिर equivalent to cash. Equivalent to cash का मतलब यह है कि बैंक के थ्रू या बैंकिंग ट्रांजैक्शन के जो ऑनलाइन मोड ऑप्शंस अवेलेबल हैं उनके थ्रू पेमेंट की जा सकती है। और ये अमाउंट कितना पे करना है और किस टाइम पर पे करना है, ये दोनों चीज़ें मेंशन होनी चाहिए।
अब बात करते हैं how to mention. अब हम कह रहे हैं मेंशन होनी चाहिए, बट मेंशन किस तरह से होनी चाहिए। ये अमाउंट न्यूमेरिकल डिजिट्स में मेंशन होना चाहिए और उसके साथ ही वर्ड्स में भी मेंशन होना बहुत ज़रूरी है, because digit में अगर मैं कुछ एडजस्ट कर दूं, मैं फोर का या एट का कुछ और अल्टरनेटिव नंबर बना सकता हूं कुछ एडजस्टमेंट करके। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि ये वर्ड्स में भी मेंशन हो। अगर आप एक वैलिड promissory note बनाना चाह रहे हैं तो उसके लिए वर्ड्स में मेंशन होना बहुत ज़रूरी है। अनदर पॉइंट है इसमें डेट। इसमें देखिए दो तरह की डेट है जो मेंशन होनी चाहिए। पहली डेट वो है कि promissory note कब आप ले रहे हैं, कब आप इश्यू कर रहे हैं, तो वो डेट मेंशन होनी चाहिए कि जब promissory note बनाया गया। दूसरी डेट इसमें ये मेंशन होनी चाहिए कि कब आप पैसे क्लेम कर सकते हैं। तो ये दोनों डेट मेंशन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर मैंने आपको बोला कि मैं पैसे दे दूंगा बट कब दूंगा ये नहीं पता, तो वो वैलिड promissory note नहीं होगा। तो मेक श्योर करें कि डेट जरूर मेंशन हो। अगला पॉइंट है इसमें postal stamp with cross sign. Postal stamp आप जब लगाते हैं तो उससे एक लीगल ऑथेंटिसिटी मिलती है, तो इसलिए पोस्टल स्टैम्प जरूर लगाएं और उस पर क्रॉस साइन कराएं, जिससे आपका जो promissory note है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनेगा। बट अगर जो आपका कस्टमर है वो साइन नहीं कर सकता, that means उसे साइन करने नहीं आते, तो आप थंब इंप्रेशन, अंगूठे का जो इंप्रेशन है वो भी ले सकते हैं। अगर मैन का इंप्रेशन आप ले रहे हैं तो लेफ्ट साइड के थंब का इंप्रेशन लें, वुमेन का इंप्रेशन ले रहे हैं तो राइट साइड के थंब का इंप्रेशन लें। और इसमें एक एडिशनल पॉइंट ये है कि ये अनकंडीशनल होना चाहिए। That means ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैं आपको प्रॉमिस तो कर रहा हूँ पेमेंट करने का, बट एक कंडीशन के साथ। यह अनकंडीशनल होना चाहिए कि इस डेट पर for example X Y Z date पर मैं आपको ये अमाउंट पे कर दूंगा, बट ऐसा नहीं है कि मैं पे तब करूंगा जब X Y Z activity happen होगी। कंडीशनल एक्टिविटी पर भी promissory note बनता है, बट वो कंडीशन रियलिस्टिक होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने आपको घर बनाने का कॉन्ट्रैक्ट दिया है और मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूं कि जब आप मेरा घर बना देंगे तब मैं आपको पेमेंट कर दूंगा, तो ये चीज़ प्रैक्टिकली पॉसिबल है कि घर आप बना सकते हैं। बट अगर मैं बोल रहा हूं कि फॉर एग्जाम्पल कि जब एक्स वाई जेड पर्सन जो है वो शिफ्ट कर जाएगा अब्रॉड में तब मैं आपको पेमेंट कर दूंगा, अब वो करे ना करे ये सर्टेनिटी नहीं है, ऐसा हो भी सकता है और हो सकता है कभी ना हो। तो कंडीशन भी है तो वो कंडीशन ऐसी होनी चाहिए कि जो रियलिस्टिक एक विद इन टाइम में पूरी हो सके। तो ये आपको एनालाइज करना है। अगर ऐसी कोई कंडीशन नहीं चाहते तो मेक श्योर करें कि promissory note पर लिखा हो अनकंडीशनल ऑर्डर। ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको आप फोकस करें। अब बात करते हैं ये बनता कैसा है। अब देखिए सिंपली इसका एक फॉर्मेट है।
इस फॉर्मेट को आप डिज़ाइन कर सकते हैं, बट मैं आपको पर्सनली एडवाइस करूंगा कि आप स्टेशनरी शॉप से या किसी भी जो कोर्ट्स है उसके बाहर की जो दुकानें होती है वहाँ आपको ये बहुत ही चीप रेट पर मिल जाता है। उसमें जो भी टर्म्स आपने नोट करी हैं कि जो भी रिक्वायरमेंट्स है वो सारी उसमें मेंशन होनी चाहिए, अगर है तो आप परचेस कर सकते हैं। तो ये फॉर्मेट है promissory note का। इसमें देखिए डेट भी है, प्लेस ऑफ रेजिडेंस सब कुछ है, और यहाँ उसके आप साइन करा सकते हैं, थंब इंप्रेशन ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसका बेनिफिट क्या है। इसका बेनिफिट उतना ही है जैसे ये जो किट है ये आपको पानी में डूबने से बचाती है। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि फॉर एग्जांपल आपको किसी ने promissory note दिया, एक कस्टमर आया, उसने आपको लिख के दिया promissory note पर कि वो आपको पेमेंट कर देगा, बट वो फ्रॉड था, आप फ्रॉड नहीं थे, आपने एक जेन्युइन इंटेंशन से वो promissory note लिया, तो आपकी पेमेंट को कोई नहीं रोक पाएगा, आपको वो पेमेंट मिलेगी इवन दो उस पर्सन ने फ्रॉड किया था। तो that means अगर आपने एक फेयर डीलिंग की है तो सामने वाले पर्सन ने या किसी और पर्सन ने फ्रॉड भी किया है तब भी आपको पेमेंट मिलेगी, बाद में उस पर्सन पर केस चलेगा बट आपकी पेमेंट नहीं रुकेगी। तो ये इसका एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। तो इसीलिए जब भी आप क्रेडिट में सेल कर रहे हैं या किसी को उधारी दे रहे हैं तो मेक श्योर करें कि promissory note जरूर लें, जिससे आप अपने बिजनेस को सेफ्टी के साथ और बहुत अच्छे तरीके से ऑपरेट कर पाएंगे। तो I hope you found this video useful, और Ons Study Circle से जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thanks for watching.